नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त गौरव और स्वागत है आप लोगों का KV GuruJi यूट्यूब चैनल पर। इस क्लास में हम लोग most important one word substitution की प्रैक्टिस करेंगे। ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन एसएससी के exam like CGL, CHSL, CPO, Steno और बैंक के पीओ और क्लर्क एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और ये आज की क्लास हम लोगों की पार्ट सिक्स है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन सीरीज की। इस क्लास में हम लोग 181 से लेकर 215 तक के वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की प्रैक्टिस करेंगे। जिन लोगों ने अभी तक वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी हैं वो लोग जाकर पहले प्रीवियस क्लासेस देखें। प्रीवियस क्लास का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। साथ ही साथ आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Telegram चैनल से आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ भी मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास का पहला वर्ड है जक्स्टापोज। जक्स्टापोज वर्ड का मतलब होता है placing a thing beside another, मतलब किसी चीज को किसी दूसरी चीज के पास में रखना। नेक्स्ट वर्ड है मेडन। मेडन वर्ड का मतलब होता है the first speech made by a person, मतलब किसी व्यक्ति की जो पहली स्पीच होती है उसको हम लोग बोलते हैं मेडन। नेक्स्ट वर्ड है मैसोचिस्ट। मैसोचिस्ट वर्ड का मतलब होता है one who obtains pleasure from receiving punishment, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसको दंड से आनंद मिलता हो उसको हम लोग बोलते हैं मैसोचिस्ट। नेक्स्ट वर्ड है misogamist. A person who hates marriage, मतलब ऐसा व्यक्ति जो विवाह से घृणा करता हो उसको हम लोग बोलते हैं मिसोगेमिस्ट। नेक्स्ट वर्ड है न्यूट्रल। न्यूट्रल वर्ड का मतलब होता है not supporting either side in a disagreement, मतलब किसी विवाद में किसी का भी पक्ष न लेने वाला, इसको हम लोग बोलते हैं तटस्थ। नेक्स्ट वर्ड है नोविस। नोविस, टायरो और नियोफाइट, इन तीनों वर्ड का मतलब होता है one who is new to a profession, मतलब जो किसी कार्य में नया हो, जिसको हम लोग बोलते हैं नौसिखिया। तो नोविस, टायरो और नियोफाइट तीनों वर्ड का मतलब होता है नौसिखिया, one who is new to a profession. Next word है ऑब्सिक्योर। ऑब्सिक्योर वर्ड हम लोगों के सिनोनिम्स वाली क्लास में भी आ चुका है। ऑब्सिक्योर वर्ड का मतलब होता है नॉट क्लियरली एक्सप्रेस्ड, मतलब जो क्लियरली एक्सप्रेस ना हो, और इसको हम लोग बोलते हैं अस्पष्ट।
नेक्स्ट वर्ड है omni, omniscient, one who knows everything, मतलब वह व्यक्ति जो सब कुछ जानता है उसको हम लोग बोलते हैं ओमनिशियंट, और इसको हिंदी में बोलते हैं सर्वज्ञानी। नेक्स्ट वर्ड है omnipotent, one who is all powerful, जो सबसे ज़्यादा शक्तिमान हो, मतलब सर्वशक्तिमान, उसको हम लोग बोलते हैं ओमनीपोटेंट। नेक्स्ट वर्ड है omnipresent, one who is present everywhere, जो सब जगह प्रेजेंट हो, या, यानी इसको बोलते हैं हम लोग सर्वव्यापी। तो ओमनी प्रेजेंट का मतलब होता है सर्वव्यापी। नेक्स्ट वर्ड है पैल्पेबल। पैल्पेबल वर्ड का मतलब होता है easy to see and comprehend, मतलब जिसको आसानी से देखकर समझा जा सके उसको हम लोग बोलते हैं पैल्पेबल। नेक्स्ट वर्ड है patrimony, property inherited from one's father और एंसेस्टर, मतलब अपने पिता या पूर्वजों से जो प्रॉपर्टी विरासत में मिलती है उसको हम लोग बोलते हैं पैट्रिमनी। और आज की क्लास की जितने भी वर्ड हैं ये सारे वर्ड एसएससी के एग्जाम में चार या उससे ज़्यादा बार पूछे जा चुके हैं, इसीलिए वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और कुछ स्टूडेंट को ये भी कंप्लेंट है कि Telegram ग्रुप पर उन लोगों को पीडीएफ नहीं मिल रही है, तो आज मैं सारी पीडीएफ Telegram ग्रुप पे अपलोड करवा दूंगा। नेक्स्ट वर्ड है परसेवरेंस। परसेवरेंस वर्ड का मतलब होता है constant effort to achieve something, किसी चीज़ को पाने का जो सतत प्रयास है उसको हम लोग बोलते हैं परसेवरेंस। नेक्स्ट वर्ड है philogynist, a person who admires और रिस्पेक्ट्स वुमेन, मतलब ऐसा व्यक्ति जो महिलाओं की प्रशंसा या उनको सम्मान करता है उसको हम लोग बोलते हैं फिलोगाइनिस्ट। और इसका अपोजिट होता है मिसोगाइनिस्ट, जो कि हम लोग की प्रीवियस क्लास में आ चुका है, वहाँ पे फिलो की जगह पे M I S O miso आ जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है philosophy, the study of the nature and the meaning of the universe, इसको हम लोग बोलते हैं फिलॉसफी, और फिलॉसफी को हिंदी में हम लोग बोलते हैं दर्शन शास्त्र। नेक्स्ट वर्ड है फोनेटिक्स। फोनेटिक्स वर्ड का मतलब होता है science of sound of speech, इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं स्वर विज्ञान। नेक्स्ट वर्ड है physiology, the study of normal functions of living things, मतलब लिविंग थिंग्स की जो नॉर्मल फंक्शंस की जो स्टडी है उसको हम लोग बोलते हैं फिजियोलॉजी, और इसको हिंदी में बोलते हैं शरीर क्रिया विज्ञान। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का polyandry, the custom of having more than one husband at the same time, मतलब एक समय में एक से ज़्यादा पति होने की जो प्रथा है उसको हम लोग बोलते हैं पॉलीएंड्री, और हिंदी में इसको हम लोग बोलते हैं बहुपतित्व। नेक्स्ट वर्ड है polygyny, practice of having several wives, मतलब एक ही समय में एक से ज़्यादा पत्नियां होने की जो प्रथा है इसको हम लोग बोलते हैं पॉलीगाइनी। तो पॉलीएंड्री मतलब एक से ज़्यादा जब पति हैं तो वो पॉलीएंड्री उसको बोलेंगे, और एक से ज़्यादा अगर पत्नियां हैं तो पॉलीगाइनी। नेक्स्ट वर्ड है प्रोलॉग। प्रोलॉग वर्ड का मतलब होता है speech at the beginning of a play, book etcetera. मतलब किसी नाटक या पुस्तक के जो की जो बिगनिंग में जो स्पीच होती है, जो भाषण होता है, उसको हम लोग बोलते हैं प्रोलॉग, और इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं प्रस्तावना। जैसे आप लोग देखते होंगे कि कोई भी किताब उसमें सबसे पहले प्रोलॉग या प्रस्तावना जरूर लिखी होती है। नेक्स्ट वर्ड है सेफोलॉजी। ये वर्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेफोलॉजी वर्ड का मतलब होता है the study of how people vote in elections. मतलब लोग इलेक्शंस में कैसे वोट करते हैं उसकी जो स्टडी है डिटेल्ड, उसको हम लोग बोलते हैं सेफोलॉजी। इसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में चुनाव विश्लेषण। और जब भी हमारे देश में इलेक्शंस वगैरह होते हैं तो आप लोग न्यूज़ चैनल वगैरह पे देखते हैं, एक वहाँ पर एक बहस के लिए एक सेफोलॉजिस्ट भी बैठे होते हैं जो कि चुनाव का विश्लेषण बताते हैं, तो वो होते हैं सेफोलॉजिस्ट, उनको हम लोग बोलते हैं चुनाव विश्लेषक। नेक्स्ट वर्ड है pseudonym. An imaginary name assumed by an author for disguise. मतलब किसी भी लेखक के द्वारा अपना वास्तविक नाम ना प्रयोग करके एक इमेजिनरी नाम का जो प्रयोग होता है उसको हम लोग बोलते हैं सुडोनियम, और इसका हिंदी में मतलब होता है छद्म नाम। नेक्स्ट वर्ड है रिपोज। रिपोज वर्ड का मतलब होता है condition of rest and feeling calm. मतलब आराम और शांति की जो स्थिति होती है उसको हम लोग बोलते हैं रिपोज। नेक्स्ट वर्ड है sociology. The study of human society. मानव समाज का जो अध्ययन है उसको हम लोग बोलते हैं सोशियोलॉजी, और इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं समाजशास्त्र। नेक्स्ट वर्ड है spinster. An old unmarried women. एक वृद्ध और अविवाहित जो महिला होती है उसको हम लोग बोलते हैं स्पिंस्टर। नेक्स्ट वर्ड है theist. One who believes in the existence of God. जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास करता है उसको हम लोग बोलते हैं थीस्ट, और वन वर्ड हिंदी में इसको बोलते हैं हम लोग आस्तिक। और इसका अपोजिट होता है एथिस्ट। यहाँ पर अगर ए लगा दें इसके स्टार्टिंग में तो एथिस्ट का वर्ड मतलब होता है नास्तिक, मतलब one who does not believe in the existence of God, मतलब जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता उसको हम लोग बोलते हैं नास्तिक यानी एथिस्ट। अगला वर्ड है unanimous. Done with complete agreement, मतलब जो पूर्ण सहमति के साथ कोई कार्य है उसको हम लोग बोलते हैं अनएनिमस, और इसको हिंदी में बोलते हैं एकमत। नेक्स्ट वर्ड है वर्सेटाइल। वर्सेटाइल वर्ड का मतलब होता है able to do many things, मतलब जो बहुत सारी कार्य कर सकता है उसको हम लोग बोलते हैं वर्सेटाइल, और हिंदी में इसको हम लोग बोलते हैं बहुमुखी प्रतिभा वाला। नेक्स्ट वर्ड है ज़ूलॉजी। ज़ूलॉजी वर्ड का मतलब होता है the branch of biology that studies animals, मतलब जीव विज्ञान की वह शाखा जो केवल जंतुओं का अध्ययन करे उसको हम लोग बोलते हैं ज़ूलॉजी, और हिंदी में इसको बोलते हैं हम लोग प्राणी विज्ञान। नेक्स्ट वर्ड है जाइमोलॉजी, स्टडी ऑफ एंजाइम्स, तो एंजाइम्स का जो अध्ययन है उसको हम लोग बोलते हैं जाइमोलॉजी।
नेक्स्ट वर्ड है abduct, to take somebody away illegally specially using force, मतलब किसी का बल के का प्रयोग करके अपहरण कर लेना, उसको हम लोग बोलते हैं एबडक्ट। नेक्स्ट वर्ड है absolute, one who is perfect और कंप्लीट, मतलब कोई ऐसी चीज जो परफेक्ट हो और पूर्ण हो उसको हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट। नेक्स्ट वर्ड है एक्रोफोबिया। फोबिया वर्ड का मतलब होता है किसी चीज से डर, और एक्रोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ हाइट्स, मतलब जो ऊंचाई से जिनको डर लगता है, ऊंचाई से जो डर होता है उसको हम लोग बोलते हैं एक्रोफोबिया। नेक्स्ट वर्ड है addict, one who has become dependent on something और ड्रग्स, मतलब वह व्यक्ति जो किसी भी चीज़ पर डिपेंडेंट हो जाता है ड्रग्स वगैरह पे, उसको हम लोग बोलते हैं एडिक्ट। और आज की क्लास का लास्ट वर्ड है एक्रीमोनियस। एक्रीमोनियस वर्ड का मतलब होता है एंग्री एंड बेटर, मतलब गुस्से में भरा हुआ और तीखा, उसको हम लोग बोलते हैं एक्रीमोनियस, कटुता भरा इसका एक और मतलब होता है। तो ये आज की क्लास का हमारा लास्ट वर्ड था। और जिन लोगों को एसएससी या बैंक के अपकमिंग एग्जाम देने हैं वो लोग इस सीरीज को ज़रूर देखें, और आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर भी किया करिए, जिससे कि मुझे अगली वीडियो बनाने के लिए थोड़ा ज़्यादा मोटिवेशन मिल सके। नमस्कार।